हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है technical bhishm में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप health id card kaise bana सकते हैं। आप अपने मोबाइल से ही बना सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं कैसे health id card बनाते हैं। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल में मोबाइल में आ जाएंगे, ब्राउज़र में, ठीक है। ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ गूगल में टाइप करेंगे health id. ये आप देख सकते हैं सबसे ऊपर वेबसाइट आ गई, health I D dot N D H M dot G O V dot in, ठीक है। इसको ओपन कर लेंगे। और इसके बाद में यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है create your A B H A now, ठीक है। ए बी एच ए का मतलब होता है आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, ठीक है। तो Ayushman Bharat health account ID kaise बनाएंगे, तो इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे create your A B H A now पे, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ जनरेट व्यू आधार, आधार नंबर डाल के यहाँ से health id card बना सकते हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डाल के आप health id बना सकते हैं। अब तीसरे नंबर पे यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपके पास कोई भी आईडी नहीं है तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आपके पास कोई भी आईडी नहीं है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ मोबाइल नंबर डाल के आप अपनी आईडी बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि इस आधार कार्ड नंबर डाल के आईडी कैसे बनाएंगे, और उसके बाद मैं दिखाऊंगा अगर आपके पास कोई भी आईडी नहीं है तो आप health id kaise bana सकते हैं। तो चलिए मैं इस पे आधार कार्ड वाले पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए ये ओपन हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आधार नंबर डालना है, ठीक है। तो चलिए मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। ये देख सकते हैं मैंने आधार नंबर डाल दिया, ठीक है। अब इसमें देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे, हम इस आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजेंगे। तो इस आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी जाएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पे डालना होगा और यहाँ पर एग्री करेंगे, ठीक है। यहाँ पर ऐसे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे ओटीपी डालना है, तो आधार का ओटीपी आ जाएगा अभी, तो ओटीपी डाल दूँगा मैं। ये देख सकते हैं आप ओटीपी आ गया, तो ओटीपी मैं डाल देता हूँ।
ओटीपी डालने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद में यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब मोबाइल नंबर का ओटीपी आएगा, ठीक है, वो यहाँ पे डालेंगे। ओटीपी आ गया। फिर उसके बाद सबमिट करेंगे। अब यहाँ पे अपनी डिटेल देख लेंगे, सब सही है कि नहीं सही है, ठीक है, तो चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर एक आपने आईडी बनानी, ठीक है, जो अपना नाम भी डाल सकते हैं, ठीक है, किसी भी तरह की एक हेल्थ आईडी वो नेम हो जाएगा, ठीक है, वो यहाँ पे डालना है। तो चलिए मैं अपना चेक कर लेता हूँ क्या अवेलेबल है। ये देख सकते हैं, जैसे मैंने डाल दिया, ठीक है, अपना नेम और उसके आगे वन लगा दिया तो ये अवेलेबल है, ठीक है। और इसके बाद में ईमेल आईडी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इसके बाद में सारी डिटेल चेक कर लेंगे, सारी डिटेल अगर सही है तो सबमिट पे क्लिक कर देंगे। अब ये आप देख सकते हैं हेल्थ आईडी मेरी बन गई है, ठीक है, इस तरीके से ये बन गई, ठीक है। और इसके बाद इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, download A B H A card, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। ये देख सकते हैं नीचे डाउनलोड डाउनलोड हो रही है, डाउनलोड हो गई है, ठीक है। अभी इसको ओपन करके देखते हैं। ये आप देख सकते हैं इस तरीके से ये ओपन हो गई है। इस तरीके से हेल्थ आईडी बना सकते हैं, ठीक है। Same process without Aadhaar card में भी रहेगा, तो मैं चलिए जल्दी से दिखा देता हूँ आपको। अब इसमें आपको कुछ भी करेक्शन करनी हो, अगर आपको ये फ़ोटो नहीं पसंद है, फ़ोटो चेंज करना चाहते हैं तो हो जाएगी, ठीक है। सिंपल आप क्या करेंगे, यहाँ माई अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ़ोटो वाले पे क्लिक करेंगे ऐसे इस तरीके से, ठीक है। और फ़ोटो आप गैलरी से सिलेक्ट करेंगे और फिर वो वाली यहाँ पे सेट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी मैं कुछ भी चेंज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए मैं बैक कर लेता हूँ और इसको लॉग आउट कर देता हूँ।
अगर आपके पास कोई आईडी नहीं है तो सिर्फ मोबाइल नंबर डाल डाल के बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इस तरीके से क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे, ओटीपी आएगा, उसके बाद सारी डिटेल आपको फिल करनी पड़ेगी, ठीक है, और आपकी आईडी बन जाएगी। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब।